हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। ओके, सो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने एंड किया था हमारा डुअल नेचर, लाइक डुअल नेचर हम लोग ने खत्म कर दिया है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग ने स्टार्ट किया था, मतलब स्टार्ट करने जा रहे हैं आज, that is structure of atom and nuclei. Okay, तो this is the 15 chapter. Already हमारे पास अभी दो चैप्टर बचे हुए हैं, that is AC और ईएमआई। तो ये खत्म करेंगे, सेमीकंडक्टर खत्म करेंगे, फिर एसी और ईएमआई भी खत्म कर देंगे। ओके, चलो, सो कहानी हम लोग स्टार्ट करेंगे structure of atom and nuclei की। कहीं ना कहीं ऑलरेडी तुमने ये केमिस्ट्री में 11th में कहीं ना कहीं पढ़ लिया होगा, थोड़ा बहुत आइडिया तुमको पहले से ही होगा। ओके, तो ऐसा नहीं है कि मैं कोई नई चीज बताऊंगा तुमको, ऑलरेडी तुमने ये कहीं पढ़ी हुई है और हो सकता है मुझसे बेहतरीन तरीके से पढ़ी हुई हो। ओके, सो हम लोग थोड़ी बहुत डिस्कशन करेंगे थियरी टॉपिक अगेन, यहाँ पे बहुत ज्यादा हमको थियरी देखने मिलेगा, तो थियरी थोड़ी समझने की कोशिश करो और टेक्स्ट बुक रीड करो। ओके, तो जाके थियरी कहानी अच्छे समझ में आएगा। ओके, तो ये सारे टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो let us start with भाई, अगर हम लोग देखने जाएं तो Structure of Atoms, सबसे पहले हम लोग एटम की बात करेंगे, उसके बाद में हम लोग न्यूक्लियस की बात करेंगे। तो सबसे पहले एटम की बात करते हैं। तो एटम की कहानी अगर हम लोग देखने जाएं ऑन बुक, अगर हम लोग देखने जाएं तो डाल्टन से स्टार्ट हुआ था। अगर तुमको याद होगा, तुमने 10वीं में पढ़ा था मेरे ख्याल से डाल्टन थियरी है, नो। बट उसके पहले भी कहानी हम लोग ने पढ़ी हुई है, अगर तुमको याद होगा तो हाँ, ऋषि कनट की कहानी तुमको पता होगी। लाइक उन्होंने इन्वेंट किया था कि सबसे छोटा जो अणु होता है, ओके, सबसे छोटा जो पार्टिकल होता है किसी भी मैटर का, उसको उन्होंने अणु नाम दिया था, या फिर अणु या फिर परमाणु नाम दिया था, अगर तुमको याद होगा। उसके बाद कहानी वेस्ट में गई और वेस्ट ने कहानी लाया, दैट इज डाल्टन। डाल्टन के बाद तुम्हारा थॉमसन, जे जे थॉमसन वाली कहानी, फिर उसके बाद रुदरफोर्ड, उसके बाद बोर, फिर तुम्हारा मॉडर्न एटॉमिक थियरी है, नो। तो सारी कहानी वहां से स्टार्ट होती है। सो अगर तुम डिटेल में पढ़ना चाहो तो तुम पढ़ सकते हो, बहुत सारी एनसीईआरटी बुक में आ, उनका जिक्र किया हुआ है। बट हमारी कहानी स्टार्ट होती है डाल्टन से। तो डाल्टन थियरी तुमको पता है भाई, डाल्टन ने सबसे पहले वो स्फेरिकल बॉडी वाला कहानी दिया था, याद है तुमको, कि भाई जो एटम है वो स्फेरिकल शेप का है। एटम एक ऐसा शब्द है भाई, ऐसा पार्टिकल है जिसको फर्दर और डिवाइड नहीं किया जा सकता। It is the smallest particle, yes और नो। ये डाल्टन की कहानी थी। ओके, उसके बाद कहीं ना कहीं रुदरफोर्ड, रुदरफोर्ड नहीं, ये जे जे थॉमसन, जे जे थॉमसन ने कहानी दिया था तुम्हारा वो वाटरमेलन वाला, याद है? सबसे पहले डाल्टन, डाल्टन का थियरी क्या था याद है? एटम, उन्होंने बोला it is a smallest particle, it is a smallest particle. Okay, फिर इसके बाद जे जे थॉमसन, जे जे थॉम्सन ने कहानी क्या दिया था, वो वाटरमेलन वाला याद है, वाटरमेलन, या फिर उसको प्लम्प पुडिंग वाला मॉडल भी बोला जाता था, या सुनो खीर वाला एग्जांपल दिया था मेरे ख्याल से, मेरे को तो याद है मेरे टीचर ने खीर वाला एग्जांपल दिया था। उन्होंने बोला था कि जो खीर है उस खीर में जो दूध और चावल है दैट रिप्रेजेंट, वो क्या बता रहा है, वो तुम्हारा वो सारा का सारा तुम्हारा नेगेटिव चार्ज बता रहा है, और वो जो बीच बीच में काजू बादाम है वो कहीं ना कहीं तुम्हारा क्या बता रहा है, वो तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज बता रहा है। सुनो, तो उन्होंने वैसे एग्जाम्पल दिया था वो। या फिर वो वाटरमेलन की कहानी था कि भाई तुम्हारा जो रेड जो पार्ट है that is your negative charge, और बीच बीच में जो उसके बीए हैं, जो उसका ब्लैक वाला जो कलर है जो बिया है, that represent the positive charge. ये सुनो, ये कहानी उन्होंने कहीं ना कहीं बताई थी, हाँ या ना। उसके बाद कहानी आ जाती है रुदरफोर्ड की, ओके। और यहां से एक्चुअल में इनके ऊपर क्वेश्चंस नहीं बनते, याद रखना, डाल्टन जेजे के ऊपर क्वेश्चंस नहीं बनते। रुदरफोर्ड पे भी जनरली क्वेश्चंस नहीं बनता, बट हाँ कुछ कुछ चीजें रुदरफोर्ड पे पूछ ली जाती है, इसलिए हम लोग रुदरफोर्ड को अच्छे से डिस्कशन करते हैं। तो रुदरफोर्ड का एक बहुत बेहतरीन कहानी चैप्टर एक्चुअल में यहां से स्टार्ट होता है कि भाई रुदरफोर्ड का एक बेहतरीन एक्सपेरिमेंट है, अगर तुमको याद होगा तो वो एक्सपेरिमेंट गोल्ड फॉइल वाला एक्सपेरिमेंट है, अगर हम देखने जाए तो। This is Rutherford experiment setup. ये एक नॉर्मल सेटअप है गोल्ड फॉइल का। उन्होंने एक बहुत पतला गोल्ड फॉइल लिया था, या सोनो, बहुत पतला गोल्ड फॉइल लिया था। उन्होंने एक अल्फा सोर्स, अल्फा सोर्स लिया था। And what is alpha? Alpha is nothing but helium का न्यूक्लियस। अगर हीलियम में से हम लोग इलेक्ट्रॉन को निकाल लें, ये तुम्हारा हीलियम है और हीलियम में से दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, तो अगर मैं उस हीलियम में से अगर दो इलेक्ट्रॉन को निकाल लूं तो जो बचता है, जो बचता है, ये जो बच रहा है जनरली, ये जो हीलियम का न्यूक्लियस बच रहा है ना, उसको ही हम लोग अल्फा पार्टिकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्फा पार्टिकल बोलते हैं, ओके। तो यहाँ पे हम लोग ने अल्फा पार्टिकल लिया और जनरली ये पॉजिटिवली चार्ज होता है। क्या होता है? पॉजिटिवली चार्ज होता है। चलो ओके, तो अब कहानी कहां स्टार्ट होती है? बहुत पतला सा गोल्ड फॉइल लिया गया, इतना पतला गोल्ड फॉइल लिया गया कि ऐसा माना गया कि इसका जो थिकनेस है ना, ये ये जो थिकनेस है, इस थिकनेस में सिर्फ एक ही एटम रहे, ऐसा माना गया। अब ऑब्वियसली ये चीज प्रूफ तो नहीं हुई कहीं पे, बट ऐसा माना गया कि इतना पतला गोल्ड फॉइल था ये कि इसका जो थिकनेस था ना, उस थिकनेस में मात्र सिर्फ एक ही एटम रहा। उस थिकनेस में, उसके जो ये थिकनेस है उसके अंदर सिर्फ एक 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 एटम, ऐसा एक एटम का थिकनेस था वो, इतना पतला गोल्ड फॉइल था, ओके।
अब क्या हुआ भाई, और रदरफोर्ड ने वो एक्सपेरिमेंट कर लिया था ऑब्वियसली है। उसके बाद वो सेम एक्सपेरिमेंट उनके दो कलीग्स थे, उनका नाम है that is Geiger and Marsden, okay. तो वो उस नाम से भी जाना जाता है, दैट इज गाइगर और मार्सन एक्सपेरिमेंट्स के नाम से भी जाना जाता है ये चीज। तो उन्होंने भी सेम चीज किया और वो देखना चाहते कि भाई जो ऑब्जर्वेशन है वो दोनों का सेम आ रहा था कि अलग अलग आ रहा था, ओके, वो चीज वो वेरीफाई करना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहां से अल्फा रेज या फिर अल्फा सोर्स या फिर अल्फा पार्टिकल को इंसिडेंट किया किसके ऊपर, इस गोल्ड फॉइल के ऊपर, कि इस गोल्ड फॉइल के ऊपर। और यहाँ आजू बाजू तुम्हारा फोटो इलेक्ट्रिक प्लेट लगा हुआ था, या सुनो फोटो फोटो क्या बोलते हैं उसको, जो तुम्हारा एक्सरे वाला प्लेट होता है, उसका नाम भूल गया मैंने। उसके ऊपर जब लाइट एक्सपोज होता है तो वो ग्लो करता है ना, वही कहानी यहाँ पे भी। तो उन्होंने सारा प्लेट लगा दिया, उसका नाम नहीं याद क्लिक हो रहा है मेरे को, फोटो कुछ तो प्लेट था, अगर तुम लोग को आ गया तो कमेंट करके जरूर बताना, ओके, वो नाम क्लिक नहीं हो रहा मेरे को। तो कहानी कैसे स्टार्ट होती है कि भाई जब यहां से अल्फा रेस या फिर अल्फा पार्टिकल इसके अंदर आते हैं तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 99% अल्फा पार्टिकल्स पास करके भाई पीछे चले जाते हैं। मतलब ऑलमोस्ट सारे के सारे अल्फा पार्टिकल ऐसे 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 यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे डॉट बना रहे हैं, ओके, डॉट बना रहे हैं, लाइट बना रहे हैं वहां पे, मतलब भाई सारे के सारे अल्फा पार्टिकल 99% अल्फा पार्टिकल पास हो गए, 99.9% बोल लो पास हो गए। अब कुछ जो अल्फा पार्टिकल हैं लगभग मान लो जीरो पॉइंट देखो ninety nine point nine nine जो है वो तो पास हो गए, ओके, ये तो इतने जो पार्टिकल्स थे ये तो पास हो गए, ओके, डायरेक्टली। अब लगभग 0.16 या 1 आस के आसपास इतने परसेंट, ओके, ये जो बचे हुए थोड़े से जो पार्टिकल हैं वो लगभग बेंड होते हैं मोर देन 0.1 डिग्री से, ओके, मतलब ज्यादा डिफ्लेक्ट नहीं होते, वो मोर देन 0.1 डिग्री से डिफ्लेक्ट होते हैं। ये डिफ्लेक्ट होते हैं, deflect by 0.1 degree, 0.1 degree, it is not 1 degree, 1 degree का भी दसवां पार्ट है ये, 0.1 डिग्री से वो डिफ्लेक्ट होते हैं, ओके। और कुछ मतलब लगभग 1 आउट ऑफ 8000, ऐसा भाई 8000 बार अगर मैं अल्फा पार्टिकल को मारूंगा तो 8000 में से एक अल्फा पार्टिकल लगभग 90 डिग्री के आसपास वो बेंड हो रहा था, 90 डिग्री या मोर देन 90 डिग्री।
90 डिग्री या more than 90 degree, okay, one out of 8000, मतलब 8000 अल्फा पार्टिकल में से, 8000 अल्फा पार्टिकल में से एक अल्फा पार्टिकल जो है वो मोर देन 90 डिग्री वो रिफ्लेक्ट हो रहा था। और कुछ मिलियंस अल्फा पार्टिकल में से, ओके, मतलब बहुत ज्यादा अल्फा पार्टिकल में से कोई एक अल्फा पार्टिकल 180 डिग्री बाउंस हो रहा था, मतलब लगभग हम लोग बोल सकते हैं लाख्स में, ओके, वन आउट ऑफ लाख वो बाउंस बैक हो रहा था बाय 180 डिग्री, ओके। तो ये ऑब्जर्वेशन बना, ये ऑब्जर्वेशन बना कि भाई ऑलमोस्ट सारे के सारे जो अल्फा पार्टिकल्स हैं, ऑलमोस्ट 99%, 99.9% भाई वो कहां से पास हो जा रहे थे, गोल्ड फॉइल से पास हो गए। मतलब यहां कुछ, मतलब लगभग 0.16%, लगभग 0.16% के आसपास जो पार्टिकल्स हैं वो कहीं ना कहीं डिफ्लेक्ट हो रहे थे, कितना, 0.1 डिग्री से, मतलब बहुत कम से। और एक आउट ऑफ 8000, मतलब 8000 अल्फा पार्टिकल में से कोई एक अल्फा पार्टिकल 90 या फिर मोर देन 90 से वो डिफ्लेक्ट हो रहा था। और वन आउट ऑफ लाख, मतलब बहुत बड़ा नंबर है ये, उनमें से कोई एक जो पार्टिकल है वो बाउंस बैक कर रहा था 180 डिग्री। क्या कर रहा था, 180 डिग्री। अब यही ऑब्जर्वेशन के हिसाब से उन्होंने अपना स्ट्रक्चर रेडी किया भाई, रेडी किया उन्होंने क्या, उन्होंने रेडी किया रुदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल। तो what is Rutherford atomic model, भाई इस पे ही हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहली कहानी उन्होंने क्या दी, सबसे पहली कहानी उन्होंने दी कि भाई अगर, अगर लगभग 99.9% अल्फा पार्टिकल गोल्ड फॉइल को पास कर दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि जो एटम है वो लगभग एम्प्टी स्पेस है। मतलब उस एटम में 99.9% क्या है, एम्प्टी है। मतलब जैसे मान लो हम, मान लो ये वुडन स्टिक देख लो, मान लो ये रिमोट देख लो, ये सारे के सारे एटम से बने हुए हैं। अब जब ये सारे के सारे एटम से बने हुए हैं, मतलब इसके अंदर 99.9% जगह खाली है। ये कहानी सबसे पहला कंक्लूजन आया उनको। कैसे कंक्लूजन आया भाई, ये चीज से, जब 99 डायरेक्टली पास हो जा रहे हैं ना विदाउट डिफ्लेक्शन, ओके, तो 99.9% क्या हो जा रहे हैं, पास हो जा रहे हैं विदाउट डिफ्लेक्शन। तो इससे हम उन्होंने कंक्लूड किया कि भाई लगभग लगभग कहीं ना कहीं, लगभग कहीं ना कहीं जो स्पेस है वो खाली है। तो 99% जो स्पेस है वो क्या है, एम्प्टी है। क्या है, एम्प्टी है। ये पहली कहानी आई। सेकंड कहानी क्या हुआ, सेकंड कहानी उन्होंने देखा कि भाई जो 0.16% है ना वो डिफ्लेक्ट हो रहा है 0.1 डिग्री से, मतलब बहुत छोटी डिग्री से डिफ्लेक्ट हो रहा है। इसका मतलब यह है कि मान लो कि मान लो कि भाई अगर ये एटम है तो एटम का सारा का सारा जो मास है वो कहीं ना कहीं सेंटर में लोकेटेड है, कहीं ना कहीं सारा का सारा जो मास है वो सेंटर में लोकेटेड है। बात सुना रहा, सारा का सारा मास, ओके। मतलब भाई बाकी जगह से तो वो पास हो जा रहा है ना, यहां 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 कहीं से भी कर रहे हैं तो पास हो जा रहा है, बट जैसे ही वो थोड़ा सेंटर से पास हो रहा है तो वो थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हो जा रहा है। मतलब मान लो कि अगर ये एटम है, ये एटम का न्यूक्लियस है, अभी तक न्यूक्लियस नाम पड़ा नहीं है, ये उन्होंने दिया था, याद रखना। मान लो कि ऐसा है तो यहां से अल्फा पार्टिकल पास हो गए, यहां से अल्फा पार्टिकल पास हो गए, यहां से अल्फा पार्टिकल पास हो गए, यहां से अल्फा पार्टिकल पास हो गए। जब वो न्यूक्लियस के पास आ रहे हैं तो थोड़ा सा क्या हो जा रहे हैं, वो डिफ्लेक्ट हो जा रहे हैं, थोड़ा सा क्या हो जा रहा है, वो डिफ्लेक्ट हो जा रहा है, मतलब न्यूक्लियस के पास वाला वो डिफ्लेक्ट हो जा रहा है। तो यहां से दो कहानी आई। एक कहानी क्या आई कि भाई सारा का सारा जो मास है वो एक्यूमुलेटेड है सेंटर पे, जिन्होंने उसका नाम दिया न्यूक्लियस, उन्होंने बोला कि भाई ये एक कहानी दी उन्होंने न्यूक्लियस की है सुनो, उन्होंने बोला कि भाई the whole mass, the whole mass of atom is accumulated, का स्पेलिंग देख लेना, accumulated at the centre, at the centre, और उसको नाम दिया उन्होंने, उसको ही नाम दिया न्यूक्लियस। क्या नाम दिया, न्यूक्लियस नाम दिया उनको, बस मारा। और बोला कि भाई उस न्यूक्लियस के पास पॉजिटिव चार्ज है। अब ये कैसे बोला बताता हूं। Also it has positive charge, और वो पॉजिटिव चार्ज की कहानी कहां आई, that is proton, that is proton. मतलब उन्होंने बोला कि सारा का सारा जो प्रोटॉन है, सारा का सारा जो प्रोटॉन है वो सेंटर पे एक्यूमुलेटेड है। सारा का सारा प्रोटॉन कहां पे एक्यूमुलेटेड है, सेंटर पे एक्यूमुलेटेड है। ओके, मतलब ये भाई देखो ना, ये जो He है ये पॉजिटिव है, ये जो अल्फा पार्टिकल है ये एक पॉजिटिव पार्टिकल है, हाँ या ना, मैंने पहले ही बताया तुमको कि भाई ये हीलियम का, हीलियम का न्यूक्लियस है, हीलियम का न्यूक्लियस बोले तो क्या, हीलियम का न्यूक्लियस बोले तो पॉजिटिव चार्ज। अब पॉजिटिव चार्ज यहां से जा रहा है और वो डिफ्लेक्ट हो रहा है, तो अगर वो डिफ्लेक्ट हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो पॉजिटिव से ही डिफ्लेक्ट होगा ना, अगर वो नेगेटिव होता तो ऑब्वियसली अट्रैक्ट कर लेता।
नेगेटिव होता तो ऑब्वियसली अट्रैक्ट कर लेता, और अगर न्यूट्रल होता तो उसको चीरता हुआ चला जाता। बट कहीं ना कहीं वो टर्न हो रहा है, बेंड हो रहा है, मतलब कहीं ना कहीं वो रिपल हो रहा है, और रिपल हो रहा है तो उन्होंने कंक्लूड किया कि भाई ये जो न्यूक्लियस है ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव चार्ज है, मतलब सारे के सारे जो प्रोटॉन हैं वो कहां पे एक्यूमुलेटेड है, सेंटर में एक्यूमुलेटेड है, और सेंटर का नाम दिया गया न्यूक्लियस। तो यहां से दो कहानियां याद रखना, ओके, कि भाई सारे के सारे जो मास है, जो टोटल मास है वो कहां पे लोकेटेड है, सेंटर में, और उस सेंटर को नाम दिया गया न्यूक्लियस, और उस न्यूक्लियस का चार्ज क्या रहेगा, दैट इज पॉजिटिव चार्ज, मतलब सारे के सारे जो प्रोटॉन है वो सेंटर में एक्यूमुलेटेड है। क्लियर बात समझ में आ रहा है एवरीवन? हाँ या ना? कहानी समझ में आ रहा है? ये तुमको मैंने समझाने के लिए इसको ऐसा बना दिया है कि तुमको समझ में आए ये चीज। चलो अब क्या हुआ, अब यहां पे अगर हम देखने जाएं तो 8000 में से वन, 8000 में से वन और लगभग लाख में से वन, 180 डिग्री बाउंस बैक हो रहे थे। अब यहां पे और ज्यादा श्योरिटी हो गया, यहां पे और ज्यादा श्योरिटी हो गया कि भाई सेंटर वाला जो है वो पॉजिटिव चार्ज ही है, गारंटी है, क्योंकि अगर, अगर यहां से कोई एच जा रहा है, अगर यहां से कोई एच जा रहा है और वो जाके वापस पीछे आ रहा है तो कहीं ना कहीं ये बहुत स्ट्रांग, ये बहुत स्ट्रांग चार्ज होगा, और ये बहुत स्ट्रांग चार्ज है, इसका मतलब अब सोच लो गोल्ड फॉइल है, गोल्ड बोले तो भाई गोल्ड का जो एटम है उसके अंदर कितना प्रोटॉन होता है हमको पता है, गोल्ड का एटॉमिक नंबर मेरे को नहीं पता, लगभग 50 के आसपास है, 50 कुछ तो है, मेरे को नहीं पता। तो गोल्ड का जो एटॉमिक नंबर है भाई उतना प्रोटॉन है इसके अंदर, उतना प्रोटॉन है, मतलब ये बहुत स्ट्रांग पॉजिटिव चार्ज है। अब ये बहुत स्ट्रांग पॉजिटिव चार्ज है, मतलब हीलियम जा रहा है बिना टकराए, बिना टकराए वो रिपल होके वापस आ रहा है, मतलब जाहिर सी बात है कि सारा का सारा जो भी चार्ज होगा वो एक सेंटर में एक्यूमुलेटेड होगा, मतलब वो पॉजिटिव चार्ज कहीं ना कहीं सेंटर में एक्यूमुलेटेड होगा। तो ये पॉइंट कहीं ना कहीं और श्योर हो गई भाई, also it has positive charge accumulated, accumulated at centre. कहीं ना कहीं ये कहानी भी एकदम बेहतरीन तरीके से ये हो गई, यस और नो, ओके। उसके बाद उन्होंने और कहानी बोला कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व कर रहे हैं सर्कुलर ऑर्बिट पे, revolving in the circular orbit around the nucleus. Okay, ये सारी कहानी रूदरफोर्ड की थी। रूदरफोर्ड का मॉडल बहुत बेहतरीन तरीके से चल रहा था, सब लोग ने एक्सेप्ट कर लिया था, मान भी लिया था। ओके, सब बेहतरीन था। अब प्रॉब्लम क्या हुआ, that is a drawbacks of Rutherford. ऐसा नहीं है कि आ, वो गलत थे, ना ना ना, गलत नहीं थे, उन्होंने बहुत चीजें सही बताई थी। कुछ जगह वो गलत हो गए थे। गलत हुए तो वो मैक्सवेल की थियरी में। एक साइंटिस्ट थे जेम्स मैक्सवेल, तुमको पता है, यस नो। तो मैक्सवेल की थियरी क्या थी, उन्होंने बोला था every every accelerated particle, every accelerated particle emit energy in the form of in the form of electromagnetic wave, electromagnetic wave. ये किसकी थियरी थी? ये थी मैक्सवेल की थियरी। मतलब मैक्सवेल ने बोल दिया कि भाई कोई भी ऐसा पार्टिकल, कोई भी ऐसा पार्टिकल जिसके पास एक्सेलरेशन होगा, कोई भी ऐसा पार्टिकल जिसके पास एक्सेलरेशन होगा, वो पार्टिकल क्या करेगा, वो पार्टिकल एनर्जी एमिट करेगा। क्या एमिट करेगा? एनर्जी एमिट करेगा। किस फॉर्म में? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में। यस और नो? ये उनकी कहानी थी। किसकी? मैक्सवेल। अब ये कहीं ना कहीं ये जो स्टेटमेंट है ना, ये रुदरफोर्ड पे सवाल उठा रही थी। ये जो स्टेटमेंट है ये कहीं ना कहीं रुदरफोर्ड पे सवाल उठा रही है। कैसे उठा रही थी सवाल, देखो जरा ध्यान से समझने की कोशिश करो। ओके, अब यहां पे कहानी थी कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे घूम रहा है? भाई इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है सर्कुलर ऑर्बिट में। इलेक्ट्रॉन कैसे रिवॉल्व कर रहा है? इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है सर्कुलर ऑर्बिट में। अब इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो एक्सेलरेटेड पार्टिकल हुआ। भाई सर्कुलर ऑर्बिट, सर्कुलर में एक्सेलरेशन, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की कहानी है, direction always changes, yes और नो? Direction always changes. तो कहीं ना कहीं उसके पास एक्सेलरेशन हुआ कि नहीं हुआ? हुआ, जाहिर सी बात है। तो मैक्सवेल ने बोला कि भाई if the electron has acceleration.
इट मींस कि वो इलेक्ट्रॉन कहीं ना कहीं एनर्जी लूज कर रहा होगा, यस और नो? भाई अगर उसके पास एक्सेलरेशन है तो कहीं ना कहीं वो एनर्जी भी लूज कर रहा होगा, हाँ या ना? तो अगर कहीं ना कहीं वो एनर्जी लूज कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो भाई थोड़े टाइम के बाद, थोड़े टाइम के बाद स्पाइरल करते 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 न्यूक्लियस में टकरा जाना चाहिए। मान लो ये तुम्हारा न्यूक्लियस है भाई, उसको न्यूक्लियस सेंटर की तरफ खींच रहा है ना, electron is the negative charge and nucleus is a positive charge. ये जो न्यूक्लियस है ये पॉजिटिव चार्ज है और यहां पे तुम्हारा जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव चार्ज है। तो अगर ये इसके अलोंग घूम रहा है तो ये इसको अंदर की तरफ खींच रहा है, अंदर की तरफ खींच रहा है, और इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे एनर्जी एमिट कर रहा है, ऐसा नो? इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे क्या कर रहा है, एनर्जी एमिट कर रहा है, एनर्जी एमिट कर रहा है। तो जब उसको सेंटर की तरफ वो खींच रहा है और electron at the same time energy emit कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो स्पाइरल पाथ लेना चाहिए, यस और नो? जैसे ही वो स्पाइरल पाथ लेना चालू करेगा कहीं ना कहीं वो न्यूक्लियस से टकरा जाएगा, कहीं ना कहीं वो न्यूक्लियस से टकरा जाएगा तो कहीं ना कहीं एटम डिस्ट्रॉय हो जाएगा। भाई एटम डिस्ट्रॉय हो गया तो अभी तक तो ये डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए, अभी तक हम डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए, ये अर्थ डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए, बट ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ। मतलब atom is the most stable, भाई एटम बहुत स्टेबल है। बट ये चीज जब जब मैक्सवेल ने रुदरफोर्ड से ये सवाल पूछा कि भाई एक्सप्लेन करो कि कैसे एटम स्टेबल है, क्योंकि मेरे हिसाब से क्या हो रहा है भाई, energy, every accelerated particle emits energy in the form of electromagnetic wave. तो अगर इलेक्ट्रॉन के पास एक्सेलरेशन है तो वो एनर्जी एमिट कर रहा है, एनर्जी एमिट कर रहा है तो इसका मतलब वो न्यूक्लियस से टकराएगा, न्यूक्लियस से टकराएगा मतलब एटम डिस्ट्रॉय हो जाएगा, बट एटम डिस्ट्रॉय हो नहीं रहा है, तो ये क्या कारण है? और ये चीज नहीं बता पाए, मतलब रुदरफोर्ड ये नहीं एक्सप्लेन कर पाए, Rutherford unable to explain why, Rutherford unable to explain atomic stability. Okay, वो डायरेक्ट वो ये नहीं बता पा रहे थे कि भाई जो एटम है वो इतना स्टेबल क्यों है, क्यों इलेक्ट्रॉन, क्यों इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं करेगा एनर्जी। ओके, जो इलेक्ट्रॉन है वो एनर्जी एमिट क्यों नहीं करेगा, ये चीज रुदरफोर्ड नहीं बता पा रहे थे।
और यही चीज को एक्सप्लेन किया बोर ने। भाई बोर की कहानी और बेहतरीन आई, बोर ने और बेहतरीन तरीके से इस चीज को समझाया। बात समझ में आया? रुदरफोर्ड का ड्रॉबैक समझ में आया? ये एक स्टेटमेंट था जो रुदरफोर्ड को फेल किया, that is Maxwell theory. Maxwell ने बोल दिया कि भाई जो भी एक्सेलरेटेड पार्टिकल रहेगा वो कहीं ना कहीं एनर्जी एमिट करेगा in the form of electromagnetic wave. अब अगर वो एनर्जी एमिट करेगा तो जाहिर सी बात है कि वो न्यूक्लियस से टकराएगा, और न्यूक्लियस से टकराएगा तो एटम डिस्ट्रॉय होगा। बट ऐसा हो नहीं रहा था, एटम इज स्टेबल। तो क्यों स्टेबल है वो बताओ। भाई रुदरफोर्ड ने पूछा कि बताओ, मैक्सवेल ने पूछा रुदरफोर्ड से बताओ कि क्यों स्टेबल है, और वो चीज नहीं बता पाए वो कि क्यों ऐसा नहीं हो रहा होगा। क्लियर बात समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? कहानी समझ में आ गई? तो बोर उसके बाद आए, बोर ने कहानी को और बेहतरीन तरीके से बनाया। उन्होंने अपना एक तीन पॉस्टुलेट्स दिया, दैट इज फेमस, उसको थ्री पॉस्टुलेट्स बोलते हैं, बोर थ्री पॉस्टुलेट्स। तो first postulates, second postulates and third postulates. Exam में आया था, याद रखना ये लास्ट ईयर एग्जाम में आके जा चुका है, ये बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है, दो बार आ चुका है। ओके, कंटिन्यूअस एक के बाद एक के बाद दो बार पूछ चुके हैं इसको, तो one of the important question है ये, याद रखना। ओके, तो बोर ने तीन कहानी दी। पहली कहानी तो बहुत बेहतरीन है, जो कि ऑलरेडी रुदरफोर्ड ने वो कहानी दी थी कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है, जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, electron is revolving, electron is revolving in a circular orbit, in a circular orbit around, around the nucleus, around the nucleus, okay, due to electrostatic charge, जो तुम्हारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, due to electrostatic force। ये कहानी ये तो ऑलरेडी रुदरफोर्ड ने भी दी थी, तो कोई नई बात नहीं थी, ये तो ऑलरेडी हम लोग को रुदरफोर्ड ने भी बता दी। तो बोर ने वही बताया कि भाई ऐसा ऐसा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, उसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन और आ, तुम्हारा प्रोटॉन है न्यूक्लियस में, याद रखना अभी तक आ, न्यूट्रॉन का खोज नहीं हुआ है, ना ना ना, ये हम बात कर रहे हैं न्यूट्रॉन के खोज, अभी तक लोगों को पता ही नहीं है कि भाई न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन भी है, ना ना ना, ये कहानी अभी तक न्यूट्रॉन की कहानी आई ही नहीं है, याद रखना ये चीज। ओके, अभी तक सिर्फ सबको पता है कि भाई जो न्यूक्लियस है उसके अंदर प्रोटॉन है, तो सिर्फ पॉजिटिव चार्ज की कहानी है, तो न्यूक्लियस पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, गोला गोला घूम रहे हैं, क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, तो जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से उनको मिल रहा है।
सेकंड पॉस्टुलेट्स बहुत खतरनाक दिया उन्होंने। उन्होंने बोला कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है ना वो कोई भी रैंडम ऑर्बिट में नहीं घूम रहे, मतलब वो जिस ऑर्बिट में घूम रहे हैं ना वो एक पर्टिकुलर एक स्पेशल ऑर्बिट है और वो उनका घर है। मान लो कि वो उनका घर है, खुद का घर है, और जब वो खुद के घर में घूम रहे हैं तो उनको कोई भी रेंट देने की जरूरत नहीं है। मतलब वो ऐसे घर में घूम रहे हैं जहां पे भाई प्रॉपर जो एनर्जी है उस घर की वो उस इलेक्ट्रॉन के एनर्जी से मैच कर रही है। तो that's why it is called as second postulates. और उन्होंने बोला कि जब वो उस ऑर्बिट में घूमेगा तब वो कोई भी एनर्जी एमिट नहीं करेगा। ओके, तो ये कहानी दी भाई किसने, बोर ने। दैट इज सेकंड पोस्टुलेट्स की electron, electron does not revolve in any random, random orbit. It revolve, it revolve in a special orbit whose, whose angular momentum, okay, it revolve in a special orbit whose angular momentum is integral multiple of h by 2 pi, where h is, where h is Planck constant, where h is Planck constant, जो कि ऑलरेडी हम लोग ने पढ़ा हुआ है ये चीज, where h is Planck constant. Okay, ये उन्होंने सेकंड कहानी दी कि भाई इलेक्ट्रॉन हर किसी ऑर्बिट पे नहीं घूम रहा, इलेक्ट्रॉन उसी ऑर्बिट पे घूम रहा है जिस ऑर्बिट का एंगुलर मोमेंटम, जिस ऑर्बिट का एंगुलर मोमेंटम, ये चीज पे थोड़ा ध्यान देना भाई, जिस चीज का एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर है, H by two. मतलब यहां पे हम लोग बोल सकते हैं L is equals to, generally हम लोग L रिप्रेजेंट करते हैं एंगुलर मोमेंटम के लिए, that is N H by two pi, where n is nothing but a integer, where n is nothing but a integer, मतलब n का जो वैल्यू है वो वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे हो सकता है। मतलब अगर मुझे कोई बोले कि भाई n का वैल्यू वन पॉइंट फाइव है तो नहीं, वो उस ऑर्बिट में घूमेगा ही नहीं, वो उसी ऑर्बिट में घूमेगा, वो उसी ऑर्बिट में घूमेगा जिस ऑर्बिट का एंगुलर मोमेंटम इंटीग्रल मल्टीपल होगा। किसका? H बाय टू पाई का। इंटीग्रल मतलब n, मतलब n is a integer भाई, n वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर नहीं, फोर पॉइंट फाइव नहीं होगा, फोर हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव नहीं होगा। बात में आ रहा है यस और नो? और अगर उस ऑर्बिट में वो घूमेगा तो जाहिर सी बात है वो कहीं ना कहीं एनर्जी एमिट नहीं करेगा। क्लियर? कहानी समझ में आ गया? इस, इस और इसको डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, टेंशन मत लो, इसको और ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, बट यहां पे कहानी धीरे धीरे समझो कि भाई क्या चल रहा है। अब व्हाट इज थर्ड पोस्टुलेट्स? अब उन्होंने बोला कि जो इलेक्ट्रॉन है वो कहीं ना कहीं जंप कर सकते हैं। Electron, electron can make transitions, okay, electron can make a transition, electron can make a transition, मतलब वो एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट पे जा सकते हैं। Electron can make a transition from one orbit to another orbit, electron can make a transition from one orbit to another orbit. भाई वो एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में, एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में ट्रांजिशन कर सकते हैं, बट जब वो ट्रांजिशन करेंगे तो वो कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी लूज करेंगे। Okay, by losing, by losing some amount of energy, by losing some amount of energy. Okay, तो ये उनका थर्ड पोस्टुलेट था कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है वो एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट, और बहुत बेहतरीन उन्होंने ऑर्बिट शब्द से ज्यादा उसको एनर्जी लेवल्स का नाम दिया। ओके, बोर ने उनको ऑर्बिट ना बोल के उनको बोला एनर्जी लेवल। ओके, तो भाई ये एक ऑर्बिट है तो इसका एक एनर्जी लेवल, ये दूसरा एनर्जी लेवल, तो एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप कर सकते हैं, वो ट्रांजिशन कर सकते हैं। हाँ, बट कंडीशन यह है कि भाई उनको क्या करना पड़ेगा, कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी को लूज करना पड़ेगा, तब वो उससे lower amount of energy level पे जा सकते हैं। क्लियर बात में आ गया? तो ये तीन पोस्टुलेट्स है भाई, तीनों बहुत डिटेल में पढ़ना है।
इसका फॉर्मूला है, इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला, तीनों को बहुत डिटेल में पढ़ना है। ओके, हाँ, बस यहाँ पे ऑलमोस्ट थोड़ा सा लेक्चर बड़ा ना हो जाए इसलिए आज हम लोग सिर्फ स्टेटमेंट देखेंगे, इसके जो भी कंसेप्चुअल टॉपिक है और डिटेल में जो टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। क्लियर बात में आ गया? अगेन आई एम सेइंग बहुत थियरी टॉपिक है, बहुत बेहतरीन तरीके से मार्क्स मिलते हैं इसके अंदर। हाँ, बस कंडीशन ये है कि तुमको कहीं ना कहीं टेक्स्ट बुक अच्छे से रीड करना है, कहीं ना कहीं नोट्स अच्छे से बनाना है। ओके, क्वेश्चंस इसके ऊपर अच्छे खासे क्वेश्चंस बनते हैं इसके ऊपर, याद रखना। ये क्वेश्चंस लास्ट दो साल से आ रहा है एग्जाम में। Okay, what is the Bohr postulate, state the formula, derive भी नहीं पूछ रहे हैं, सिर्फ पूछ रहे हैं भाई तीनों पोस्टुलेट्स बताओ और तीनों के फॉर्मूला बता दो, कहानी खत्म। ओके, तो हम लोग ने स्टेटमेंट देख लिया, बाकी जो भी इसके कंसेप्चुअल टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। क्लियर बात में आ गया एवरीवन? चलो, सो भाई वीडियो यहां तक देखा है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना कि जैसे ही वीडियो अपलोड हो तुम तक वो वीडियो पहुंच जाए, नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, पढ़ाई करते रहो तब तक के लिए। चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much everyone.